हेलो डॉक्टर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग हेल्दी होंगे, हैप्पी होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज हम देखने वाले हैं ACTAEA SPICATA, एक छोटी सी medicine है लेकिन एग्जाम में पूछी जाती है। इसका हमारा रूमेटिज्म सबसे इम्पोर्टेंट है और एग्जाम्स में भी वही पूछा जाता है और बुक्स में भी वही दे के रखा है, ठीक है। इसलिए गाइडिंग सिम्टम के तौर पर मैंने रूमेटिज्म को पॉइंट्स में डिवाइड कर दिया है, जिसको हम स्टोरी की हेल्प से याद कर लेंगे, ठीक है। आपको बस स्टोरी को याद करते जाना है और जो जो पॉइंट आपको याद आएंगे वो आपको कॉपी में लिखते जाना है, ठीक है, एग्जाम की, जिससे आपका रूमेटिज्म पूरा कंप्लीट हो जाएगा एग्जाम के दौरान। चलो तो शुरू करते हैं ACTAEA SPICATA की स्टोरी TRICK। ये कहानी किसकी है? ये कहानी है एक आदमी की जो कि एक्टिंग करता था, ठीक है, और उसे एक बार रोल दिया गया स्पाई का, जासूस का, ठीक है। तो एक्टिंग किसकी करनी थी उसको? स्पाई की एक्टिंग करनी थी। प्रोड्यूसर ने बोला कि आपको एक्टिंग करनी है स्पाई की, ठीक है। तो सर बताओ रोल क्या है, रोल क्या रहेगा मेरा? तो प्रोड्यूसर बताता है कि आपको क्या करना है, रन करते हुए जाना है रूम के अंदर, ठीक, और वहां पर ब्लैकबेरी का जूस रखा हुआ है वो उठा कर लाना है। ये उसे रोल दिया गया था, ठीक है। तो वो क्या करता है कि रन करता हुआ जाता है रेननकुलेसी फैमिली रूम के अंदर, डायथेसिस रूमेटिक एंड गाउटी, और वहां से ब्लैकबेरी के जूस की जगह वो पेट्रोल उठा लाता है। उसका भी कलर वैसा ही था, ब्लैकबेरी का भी कलर लगभग वैसा ही होता है। पेट्रोल उठा लाता है तो प्रोड्यूसर कहता है अरे बेवकूफ़, ये पेट्रोल है, ठीक है, आपको अंदर से ब्लैकबेरी उठा का जूस उठा के लाना है, ठीक है, दोबारा से रीटेक, ठीक, दोबारा होगा ये पूरा, अ, सीन। तो कहता है सर ठीक है चलो इस बार ट्राई करते हैं। तो अब अगली बार क्या होता है, वो अंदर जाता है, रन करता हुआ रूम के अंदर जाता है, और वहाँ पर जो ब्लैकबेरी का जूस था वो एक्चुअली कंटेनर के अंदर रखा हुआ था, जिसका कि माउथ जो थी, जो ओपनिंग थी वो बहुत छोटी सी थी, ठीक। वो उसके अंदर ग्लास से अंदर हाथ तो डाल तो देता है लेकिन बाहर ऊपर लेता है तो हाथ वापस नहीं आता। वो जो ओपनिंग थी उसमें उसका जो कलाई वाला पोर्शन होता है वो फंस जाता है। वो कोशिश करता है उसे निकालने की, खींचता है काफ़ी तेज, इधर मोड़ता है उधर मोड़ता है। उससे क्या होता है कि उसके जो कलाई वाली जगह होती है वहाँ पर उसे चोट लग जाती है, वहाँ पर उसे दिक्कत होने लगती है, ठीक है। उससे पहले हमने काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर ली हैं, ठीक। medicine का नाम, एक्टिंग करनी थी स्पाई की, अंदर रन करते हुए जाना था रेननकुलेसी, ठीक है, रूम के अंदर जाना था डायथेसिस रूमेटिक एंड गाउटी। पहले क्या उठा लाया था, पेट्रोल, तो प्रूवर कौन है इसके, पेट्रोज, ठीक। और लाना क्या था उसे, ब्लैकबेरी का जूस, तो कॉमन नेम हो जाता है medicine का बेनबेरी, ठीक है। चलो ये बात हो गई। अब जब उसका हाथ फंस गया, ठीक है, उसने निकालने की कोशिश की तो उसका जो ये जो रिस्ट जॉइंट था यहाँ पर उसको पेन होने लगा। तो this medicine special affinity for smaller joints particularly the wrist, ठीक है, ये पॉइंट हमने कवर किया। अब रिस्ट में क्या हो गया था, जब उसने खींचा तानी की तो उसमें दर्द होने लगा, रिस्ट वाली जगह पे, वहां पे सूजन आ गई।
ठीक है, आफ्टर द स्लाइट एक्सरसाइज, ठीक, तो ये पॉइंट हमारा हो गया। अब उसने क्या किया, कैसे भी करके बड़ी मुश्किल से वहां से खींच तान करके अपने हाथ को निकाल तो लिया। फिर वो पहुंचा प्रोड्यूसर के पास में, तो उसने बोला सर देखो क्या हो गया आपकी वजह से, ठीक। तो प्रोड्यूसर को तो कोई मतलब नहीं, उसको तो अपना दिन बर्बाद नहीं करना था। बोलता है दोबारा रीटेक, ठीक है रीटेक होगा। तो बोलता है सर अब नहीं रीटेक हो पाएगा, अब इस हाथ में बिल्कुल जान नहीं रही है, ये हाथ ये मान लो सर पैरालाइज सा हो गया, ये काम नहीं करेगा अब, ठीक है, अब कोई मतलब नहीं है, अब ये सीन हम कल करेंगे, ठीक है। अफेक्टेड पार्ट आर स्वेलन, देख लो सर सूज गया है, and in affected limb great weakness and is felt as if paralysed, ठीक है, उसे ऐसा लगता है सर बहुत ज़्यादा कमजोरी आ गई है और ऐसा लग रहा है अब तो पैरालाइज जैसा हो गया हाथ, हाथ बिल्कुल काम नहीं करेगा, अब मुझे घर जाने दीजिए, ठीक है। तो जो प्रोड्यूसर होता है बोला अरे यार इधर आओ, दिखाओ मुझे क्या हुआ है। तो जब वो टच करने की कोशिश करता है तो वो उसे टच नहीं करने देता, सर सर नहीं प्लीज़ टच मत करो, ठीक है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, प्लीज़ टच मत करो। There is extreme tenderness to touch, ठीक है, टच नहीं करने देता उसे, वीकनेस तो उसमें थी ही, टिंगलिंग टिंगलिंग सेंसेशन उसमें हो रहा था, हाथ में वो फंस गया था ना इसकी वजह से। चलो सर ये पूरा हाथ मेरा राइट आर्म से लेके, राइट रिस्ट से लेके राइट आर्म पूरा अब तो चला गया है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, कल काम करेंगे। तो पूरा अफेक्टेड हो जाता है राइट आर्म से लेके ऊपर तक, ठीक है, नीचे से ऊपर पूरा हाथ जो है उसका राइट वाला अफेक्टेड हो जाता है। घर पे आता है, ठीक, घर पे आके काफ़ी थका हुआ होता है रात को, तो सो जाता है। अब रात को क्या होता है कि जब वो सो रहा होता है तो वेदर चेंज हो जाता है। वेदर चेंज मतलब बारिश आ जाती है एकदम से, गर्मी थी और बारिश आ जाती है। अब जब बारिश आ जाती है तो उसे ध्यान आता है, अरे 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 वरामदे में मैं आज सुबह बैठा बैठा, क्योंकि वो पेंटिंग का शौक था उसे, ड्राइंग बनाता था वो, ठीक है, तो ड्राइंग, अरे अरे ड्राइंग रखी हुई है मेरी बाहर, ठीक है, और बाहर टीवी भी रखी थी आज तो मैंने सफाई की थी तो, तो वहाँ टी और वी, ठीक है, तो इसके लिए उनको सही करने के लिए वो मोशन करता है, मतलब वहां से उठ के जाता है, उठ के जाता है तो उसके हाथ में फिर से दर्द होना शुरू हो जाता है, ठीक है, कैसे बहुत तेजी से, कैसा character are worse by touch and by movement, मतलब जो पेन थे, पेन कैसे थे, बाहर क्या रखी हुई थी, ड्राइंग, ठीक है, और टीवी, टीवी से टीयरिंग एंड वायलेंट, याद रखना, बाहर ड्राइंग और टीवी रखी हुई थी तो ड्राइंग टीयरिंग वायलेंट पेन रहते हैं, ठीक है, जो कि उसके किससे बढ़ जाते हैं, मूवमेंट से, क्योंकि सो रहा था वो तब तो ठीक था, लेकिन जैसे ही वो उनको उठाने के लिए बाहर गया तो उसके जो दर्द था जो रात सुबह से शुरू हुआ था उसका और ज़्यादा बढ़ गया। फिर उसने कैसे भी करके उसको रखा, ठीक है, अंदर जाके सोया और उसके बाद में सुबह तक उसके दर्द जो थे वो ठीक हो गए, सिंपल, ठीक है, छोटी सी कहानी थी। और इसके जो ये सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये रूमेटिज्म के पॉइंट हैं, ठीक, तो आपसे अगर रूमेटिज्म पूछा जाता है तो आपको यही लिखना है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ R H E U M A T I S M, rheumatism. ठीक है, तो आपको अगर पूछा जाता है तो ये दूसरी चीज़ क्या है, ये मेडिसिन छोटे जॉइंट्स पर काम करती है। ठीक है, तो छोटे छोटे जॉइंट्स की मेडिसिन है ये, बड़े वाले अगर जॉइंट हैं तो आपको इस मेडिसिन के बारे में नहीं सोचना है। ठीक है, तो आपने रूमेटिज्म के पॉइंट याद कर लिए हैं, पर्टिकुलर भी हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। इसके साथ में थोड़ा सा एक बार थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ क्या क्या होता है इसमें। ये जनरली हमारे जो स्मॉलर जॉइंट होते हैं ज़्यादातर रिस्ट उसको अफेक्ट करता है, जिसमें सूजन देखने को मिलती है, दर्द देखने को मिलता है, साथ ही साथ हाथ में इतनी ज़्यादा वीकनेस आ जाती है, ठीक है, सूजन के कारण और दर्द के कारण, कि जो पेशेंट होता है उसे ऐसा लगता है कि हाथ एकदम पैरालाइज हो गया है, किसी काम का नहीं रहा है, मतलब एक्चुअली वो किसी काम का नहीं रहता है हाथ, उससे वो कुछ कर नहीं पाता है, इसलिए उसको पैरालाइज वाली फीलिंग आती है। ठीक है, दूसरी चीज वहां पर स्वेलिंग होती है, ठीक है, स्वेलिंग होती है तो इसकी वजह से वो किसी को टच नहीं करने देता, ठीक है, या फिर कि हाथ उसका किसी चीज़ से टच हो जाता है तो इसे बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो देखा जाए तो पूरा का पूरा जो आर्म है, ठीक है, वो पूरा का पूरा जो आर्म है वही इफेक्टेड हो जाता है, दर्द पूरे आर्म में होना शुरू हो जाता है, जो नंबनेस है, जो टिंगलिंग सेंसेशन है पूरे हाथ में, वीकनेस पूरे हाथ में होती है। और दूसरी चीज़, ये जो दर्द जो महसूस हो रहा है उसको हाथ में, वो रात के समय या फिर उस हाथ का मूवमेंट करने से वो चीज़ बढ़ जाती है, जो दर्द है वो बढ़ जाता है। इसलिए पेशेंट कोशिश करता है कि उसे ज़्यादा मूव ना किया जाए और एक जगह स्टडी रखा जाए, जिससे कि उसका जो पेन है वो धीरे धीरे करके डाउन होने लगे। पेन जो होते हैं वो काफ़ी तेज़ होते हैं देखने में, मतलब काफ़ी तेज़ देखने को मिलते हैं। ड्राइंग, टीयरिंग, वॉयलेंट, मतलब ऐसा जैसे कुछ फट गया हो, ठीक है, जैसे कुछ फट गया हो तो जैसे स्किन फट जाती है किसी तरीके से, तो जैसे दर्द होते हैं वैसे इसके जॉइंट में दर्द देखने को मिलते हैं, जो कि टच करने से और मूव करने से, मूवमेंट करने से बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो ये सिंपल इसका पर्टिकुलर कह लो, इसकी स्टोरी ट्रिक कह लो, इसकी गाइडिंग सिम्टम कह लो, सब यही है जो है, तो आपको भी जो है यही याद करके जाना है। चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक, थोड़ा सा क्लिनिकल यूज़ की बात करें तो हमने जो अभी चीज़ें देखी वही हैं। ठीक है, चीज़ें ज़्यादा कुछ है ही नहीं तो मैं अलग से कहाँ से लाऊं। ठीक है, जो किताबों में लिखा है वही क्लिनिक पर पेशेंट बोलेगा तो वही उसी के लिए मेडिसिन देनी है आपको, सीधी सी बात है। ठीक है, तो पहली चीज़ ये कि ये जो दवाई है ये छोटे जॉइंट की दवाई है। कहाँ कहाँ, जैसे रिस्ट, फिंगर, टोस, एंकल्स, ठीक है, पैर की जो छोटी पैर की उंगलियां हैं, जो एंकल है, एड़ी वाला हिस्सा है, ठीक है, वहाँ पर हो रहा है, हाथ की उंगलियों में हो रहा है, कलाई में हो रहा है, ठीक है, वहाँ पर सूजन आ जा रही है, वहाँ पर दर्द देखने को मिल रहा है काफ़ी, तो ये मेडिसिन अपन दे सकते हैं उसको। दूसरी चीज़, कभी कभार ये देखा गया है कि दही खाने से, कर्ड खाने से क्या होता है कि जो हाथ की स्वेलिंग है, जो रिस्ट की स्वेलिंग है, वो बढ़ जाती है। ठीक है, अगर ऐसा पेशेंट कह रहा है और साथ में हमने देखा एक छोटा जॉइंट इन्वॉल्व है और दही के खाने से वो बढ़ रहा है, तो आप उसको ACTAEA SPICATA दे सकते हैं, medicine बहुत अच्छा काम करती है, ठीक है। दूसरी चीज़, जो दूसरा पॉइंट है इसका, वर्स बाई टच, ठीक है, पेशेंट उसको टच नहीं करने देगा, जो सूजन वाला हिस्सा है उसको टच नहीं करने देगा, ठीक है। और उस वक्त हो सकता है काम से छुट्टी ले ले पेशेंट, घर पे रहे, क्योंकि जब भी वो काम करेगा, ठीक है, तो हमने देखा है कि हल्का सा भी एक्सर्शन करेगा पेशेंट तो उसको दिक्कत बढ़ जा रही है, सूजन भी और दर्द भी, ठीक है। हल्का सा भी अगर उस हाथ पर लोड डालेगा तो वो दिक्कत बढ़ जाती है, इसलिए पेशेंट रेस्ट करने की सोचता है। दूसरा दर्द जो है उसका करेक्टर हमने देख ही लिया था, ठीक, ठीक है, कैसा था, ड्राइंग और टीवी, ठीक है, तो ड्राइंग, टीयरिंग और क्या बोलते हैं वायलेंट टिंगलिंग, ठीक है, ये चीज़ें इस टाइप का दर्द देखने को मिल रहा है पेशेंट के अंदर, ठीक, काफ़ी तेज वाला दर्द होता है, जैसे कुछ फट गया हो ऐसा दर्द रहने देखने को मिलता है। दूसरा एक छोटा सा पॉइंट और है जो आप याद कर लेना कि ये जो रेमेडी है ये फेशियल न्यूरल्जिया की भी अच्छी काम करती है। अगर मान लीजिए जो दर्द है वो जॉ से शुरू हो रहा है और ऊपर टेम्पल्स तक जा रहा है, ठीक है, तो नीचे से दर्द शुरू होकर जनरली कब होता है, जब हमारा कोई दांत, कोई जो दांत है जो डिके होना शुरू हो जाता है, ठीक है, कोई तो दाढ़ है यहाँ पर वो डिके होना शुरू हो जाती है, जिसके कारण जो पेन है वो ऊपर की तरफ मूव करता है टेम्पल्स की तरफ, ये जो कान के ऊपर वाली जो बोन होती है स्कल की, ठीक है, तो अगर वहाँ तक जा रहा है, ऐसे में अगर आप चाहें तो ACTAEA SPICATA उसको दे सकते हैं, medicine अच्छा काम करेगी, ठीक। तो जो छोटे जॉइंट हैं उनके लिए medicine होती है। लेडम पाल भी हम सोच सकते हैं कभी जॉइंट्स में अगर पेन लेकर पेशेंट आता है तो, बस वहाँ पर यह है कि वहाँ पर जो पेन रहेगा वो असेंडिंग टाइप ऑफ रूमेटिज्म देखने को मिलता है, जहाँ पर जो दर्द है वो नीचे से ऊपर की तरफ आना शुरू करता है। जैसे सबसे पहले वो पैर की छोटी उंगली में आया, फिर दूसरी उंगलियों में इन्वॉल्व हुआ, देन वो क्या बोलते हैं एड़ी वाले हिस्से में आया, ठीक है, एंकल में आया, देन घुटने में आएगा, हो सकता है आगे जाके नी जो हिप जॉइंट है उसमें होना शुरू हो जाए, ठीक है। साथ ही साथ क्या होता है कि जो पेन है वो शिफ्टिंग टाइप ऑफ पेन रहता है, कभी इधर वाले एंकल में तो कभी इधर वाले नी में, कभी हिप में, कभी आर्म में, तो पेन जो है वो शिफ्ट होता रहता है एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। तो आप लेडम पाल के बारे में सोच सकते हैं। और दूसरा लेडम पाल में एक, एक चीज़ और है, वार्मथ से उसके जो पेन्स वगैरह होते हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं, और ठंडे से, ठीक है, कोल्ड एप्लीकेशन से उसके जो आ, पेन्स हैं वो रिलीफ हो जाते हैं। अगर उसको घुटने में दर्द है तो पेशेंट गर्म से ना सिकाई करके ठंडे से सिकाई करेगा, ठीक है, एक बोतल में पानी भर के ठंडा और उससे सिकाई करेगा, बर्फ़ से सिकाई करेगा, ठीक है। मैक्सिमम लोग जो होते हैं वो गर्म से सिकाई करते हैं, उन्हें गर्म से आराम मिलता है, लेकिन लेडम पाल में उसे ठंडे से आराम मिलता है, गर्म से उसे दिक्कत होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो आप इस medicine के बारे में सोच सकते हैं, लेडम पाल के बारे में। तो ये छोटी सी medicine थी, आई होप आप लोगों को समझ में आई होगी। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक स्टोरी याद रखनी है जिसमें एक आदमी को एक्टिंग करनी थी स्पाई की, उसके बाद जो उसको दिक्कतें हुई, ठीक है, वो आप लाइन से याद करते जाओगे, आपको पूरी medicine याद आती जाएगी। तो ज़्यादा समय देने की ज़रूरत नहीं है medicine को, पाँच मिनट की medicine है, एक बार मन में रिकॉल करो, लाइन से चार पांच सिम्टम याद कर लो और आगे बढ़ जाओ। ठीक है, बहुत सारी medicine याद करनी है। ठीक, तो कुछ छोटी आएंगी, कुछ बड़ी आएंगी। छोटी वालियों को ज़्यादा समय ना देते हुए उनका एक इंपॉर्टेंट पर्टिकुलर देखो और आगे बढ़ जाओ। जो बड़ी बड़ी वाली हैं उनको ध्यान दो, क्योंकि उनकी ड्रग पिक्चर भी पूछा जा सकता है और उनका पर्टिकुलर भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो बड़ी वाली medicines को थोड़ा थोड़ा ज़्यादा समय देना। चलो तो ख़त्म करते हैं आज का लेक्चर। ठीक, आई होप आप लोगों को समझ में आई होगी। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक हैप्पी रहिए, हेल्दी रहिए। Tata, take care everyone.